So hey guys, bodybuilding updated में आप सभी लोगों का स्वागत है एंड बॉडी बिल्डिंग की दुनिया से जुड़े बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड latest update लेके आप सभी लोगों के लिए आ चुका हूं। एंड गाइस हम लोग वन के की बहुत ही ज़्यादा नज़दीक है एंड होली भी आने वाले है, तो प्लीज़ गाइस होली तक तो एटलीस्ट वन के करा दो। आप लोग को एक सेकंड लगेगा लिटरली सब्सक्राइब करने में, तो कर देना। तो चलिए तो गाइस अब बात करते हैं आज का अपनी पहली अपडेट के बारे में जो कि होने वाला है Ali Bilal के बारे में। तो Ali Bilal ने रिसेंट में Diven Nutrition को छोड़ दिया एंड उन्होंने अपना न्यू एंड खुद का सप्लीमेंट ब्रांड लॉन्च किया है जिसका नेम है फीड। एंड उन्होंने इसके बारे में क्या बोला आप लोग उनसे खुद ही सुन लीजिए।
Asking me if I'm um, that I've uh, left Diven Nutrition and uh, went with another brand. Uh, the feed supplement is my own brand. I've been working on it uh, for many, many uh, months. It was always my dream to start.
तो ये जैसे कि आप लोगों ने सुना ही हो कि Ali Bilal ने अभी अभी बताया कि भाई उन्होंने Diven Nutrition को छोड़ दिया एंड उन्होंने अपना खुद का सप्लीमेंट ब्रांड लॉन्च कर दिया। So many many congratulation to Ali Bilal. And चलिए तो गाइस अब बात करते हैं आज के अपनी नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि होने वाला है Yudhveer Dagar की तरफ से। तो Yudhveer Dagar ने बताया कि भाई उन्होंने IBBF को रिलीव कर दिया एंड आप लोग को पता हो कि उन्होंने अपना प्रीवियस शो कॉम्पीट किया था जिसका नेम था मिस्टर इंडिया। एंड वहीं पर Yudhveer Dagar के साथ में एक बैड इंसिडेंट हुआ जिसकी वजह से Yudhveer Dagar ने IBBF को छोड़ने का डिसाइड किया एंड वो बैड इंसिडेंट क्या था आप लोग उनसे खुद ही सुन लीजिए।
तो मतलब हजार रुपए के भी इंसान नहीं वे जो वहाँ बैठे हैं और अपने आप को पता नहीं क्या समझते हैं। लिखा पढ़ी की उनके पास सिर्फ पेन चलता है और वो पता नहीं कोई क्या पावर मानने बैठे अपने आप में।
मतलब हर
फेडरेशन एक्स वाई जेड है, कितनी बड़ी है, उसके खिलाड़ी बड़े हैं जब तो फेडरेशन बड़ी है।
बिल्कुल बिल्कुल खिलाड़ियों से फेडरेशन बनती है।
कोई भी कोई भी फेडरेशन खिलाड़ी तो ऊपर ना तो उन्होंने डिसरिस्पेक्ट दी, हमने फेडरेशन छोड़ दी, बात खत्म।
बिल्कुल।
इज्जत चाहिए।
तो चलिए तो गाइस अब बात करते हैं आज के अपने नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि होने वाला है bhuwan Chauhan के बारे में। तो गाइस bhuwan Chauhan ने आफ्टर अ लॉन्ग टाइम अपना करंट फिजिक अपडेट हमारे साथ में शेयर कर दिया है एंड इस अपडेट को शेयर करने के साथ साथ bhuwan Chauhan हम लोग को बताते हैं कि उनको टू वीक्स हो चुके हैं अपनी प्रेप को स्टार्ट करे हुए एंड उस टाइम आप लोग उनकी करंट कंडीशनिंग को देख सकते हो। एंड आप लोग देख सकते हो कि bhuwan Chauhan अपने प्रीवियस वर्जन से थोड़े बिगर एंड शार्पर आप लोग को देखने को मिल रहे होंगे एंड उनके जो वीक पॉइंट है बखूबी काम करते हुए नजर आएंगे। एंड let's see guys कि दिल्ली प्रो शो के अंदर वो अपनी फिजिक को किस हद तक बूस्ट कर पाते हैं, दिल्ली प्रो शो के अंदर उनका फाइनल वर्जन कैसा होने वाला है। एंड let's see guys, चलिए तो बढ़ते हैं आज के अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं लवप्रीत सिंह के बारे में। तो लवप्रीत भाई का भी मैं आप लोग को 16 वीक्स का आउट का जो अपडेट है वो गाइस लेके आ चुका हूँ एंड आप लोग इस टाइम लवप्रीत सिंह की कंडीशनिंग देख सकते हो। एंड अभी तो अपने लवप्रीत भाई न्यू न्यू प्रो बने हैं। लेट्स सी गाइस कि इस बार अगर वो दिल्ली प्रो शो के अंदर कॉम्पीट करते हैं तो भाई कैसा पैकेज लेके आने वाले हैं। डेफिनेटली गाइस इस बार तो उनको दिल्ली प्रो शो से पहले अपनी बॉडी फ्रेम पर काफी मसल मास पुट ऑन करना होगा because guys वो साइडेड एंड रिप्ड कंडीशनिंग के लिए तो जाने जाते हैं, बट अभी का गेम भाई ऐसा है कि अगर मसल मास नहीं होगा तो बाकी अदर एथलीट एंड कॉम्पिटिटर के सामने आप छोटे से दिखाई दोगे, इसलिए आप लोग को बिगर तो बनना ही होगा। एंड ये देखना काफी इंटरेस्टिंग होने वाला है कि लवप्रीत भाई का जो फाइनल वर्जन होने वाला है वो कैसा होने वाला है। सो चलिए तो गाइस अब बात करते हैं आज के अपने नेक्स्ट अपडेट के बारे में, जो कि होने वाला है गाइस रामनिवास मलिक भाई की तरफ से। तो गाइस इन्होंने भी अपना करंट टाइम का जो प्रेजेंट फिजिक अपडेट है उसको गाइस शेयर कर दिया। इस टाइम आप लोग देख सकते हो कि रामनिवास मलिक काफी ज्यादा बिगर बिगर होते हुए नजर आ रहे होंगे, बिकॉज गाइस आप लोग को पता है कि अभी ये अपने बल्किंग फेस पर है एंड इस टाइम फिर भी आप लोग उनकी कंडीशनिंग को देख सकते हो एंड मेन फोकस आप लोग उनके एब्डोमिनल एरिया की ओर करो। एंड जब गाइस ये प्रेप करते हैं ये फाइनल वर्जन लेके आते हैं तो अब भाई आप लोग इनका जो एब्डोमिनल एरिया वो तो काफी क्रेजी कंडीशनिंग में पाओगे हर टाइम हर स्टेज के ऊपर। एंड डेफिनेटली इस बार का जो रामनिवास मलिक भाई का वर्जन होगा वो एक बिगर वर्जन होगा उनके प्रीवियस वर्जन से, एंड कंडीशनिंग तो हर बार वो रिप्रेजेंट करते हैं एंड इस बार तो एक ह्यूज मसल मास के साथ में भी हम लोग को नजर आ सकते हैं। सो मैं तो काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रहा हूं उनको देखने के लिए। सो चलिए तो गाइस अब बात करते हैं आज के अपने नेक्स्ट अपडेट की तरफ, जो कि होने वाला है गाइस इरिन बैंक के बारे में। तो गाइस रिसेंट में इरिन बैंक ने अपना टू डेज आउट का अपडेट शेयर किया है, जिसमें वो हम लोगों को दिखाते हैं उनकी बैक की करंट कंडीशनिंग को। एंड गाइस इस टाइम आप लोग इरिन बैंक की बैक की कंडीशनिंग देखो एंड गाइस पर्सनली मुझे तो ऐसा लगता है कि किसी ने स्टोन पर भाई थ्री डी स्ट्रक्चर बना दिया हो किसी बॉडी बिल्डर का। अब गाइस इससे और बड़ी चीज तो मैं इरिन बैंक की बैक की अपडेट के लिए क्या ही बोल सकता हूँ, बिकॉज गाइस इस टाइम भाई उनकी जो बैक है एंड उसका भी जो पीक पॉइंट है उसको भी बीट कर चुकी है। एंड इस बार भाई इरिन बैंक के जो बैक है उसके अंदर उनको बीट कर पाना इम्पॉसिबल होने वाला है। एंड यही सेम चीज गाइस उनके साथ में ओलंपिया के अंदर हुई थी, लेकिन इस बार तो भाई उनकी बैक ओलंपिया से बहुत ज्यादा ही upgrade and bigger and sharp and shaded हो चुकी है। सो लेट्स सी गाइस इस बार के आर्नोल्ड क्लासिक के अंदर भाई इरिन बैंक को कोई टक्कर दे पाता है नहीं। एंड मैं तो भाई बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड हो रहा हूँ उनकी प्री जजिंग वीडियोस के लिए एंड आप लोग को प्री जजिंग वीडियो मिल जाएगी इसी चैनल पर, तो सब्सक्राइब भी डेफिनेटली कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे प्रेस कर लेना। सो गाइस आज के वीडियो में तो सिर्फ इतनी अपडेट्स थे। अगर तो चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर लेना। सो तब तक के लिए बाय गाइस।